ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाए पूछा गया तो उन्होंने भेज़िजक के डाला कि हमारे पास तो लाइसेंस है जबकि साशन द्वारा आदेशों की अगर बात की जाए तो साशन की तरफ से इस तरीके का कोई भी आदेश नहीं है अगर चोटे डॉक्टरों की बात की जाए तो सभी को जो है लोक्डाउन के मादिन से बंद कर आवाज जिया गया आप खुले बैट में आप पैसेंट की देख रहे हैं मेडिकल पर दिश्टेंस की जो अस्पताल चला रहे हैं आप कितने समस्च चला रहें कि अधिकली है जो लोकर में और फॉलोट दवाई तो देंगे रहे हैं दवाई आप एक मेटर दूर से भी दे सकते हैं आप तो बच्चों के देट वो चेक अप कर रहे हैं तो बच्चे वो यहां से सवारी नहीं चल रहे हैं तो कैसे जाए हैं परेशान है ने डिस्टेंस क सब्सक्राइब कर रहे हैं जो भी आता है साथ दोले का अब यह थोड़ी है सब की जैन में थोड़ी रखा रहे हैं अच्छा जैन में रखा जाएगा आपको बता दे कि दरसल पूरा मामला जनपत अम्रोहा के गजरॉला थाना छेत्र के अंतरगत आने वाले मेडिकल संचालक अपने मेडिकल स्टोर पर कोरोना जैसी भयंकर बीमारी से निडर होकर लोगों का ट्रीटमेंट लगातार कर रहे हैं इसके बारे में जब मुखे चिकितसा अधिकारी मेग सिंख अम्रोहा से बात की गए तो उन्होंने कारिवाई का आसवाशन दिया है लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि साशन द्वारा दिये गए आदेशों की धजियां उड़ाते हुए इन मेडिकल संचालकों पर क्या कारेवाई होगी ये अब भी कुछ नहीं कहा जा सकता कोविड-19 को लेकर लॉकडाउन के चलते जिलादिकारी महोदे के अनुसार पूरे जन्पत में प्राइवेट अस्पतालों को पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया है इसी बात का फायदा उठाते हुए गजरोल से काविंदर सिंगी रिपॉर्ट